असलाम आलेकूम, as you all know, my name is Jamil Ayman Talani, you are watching PCB with Jamil Ayman. Students, उमीद के खेरियत से होंगे और अपने study के साथ भी बहतरीन जा रहे होंगे. So students, end तक मेरे साथ रहे हैं, last time हमने deal कीती significant figures के साथ. तो अब हमारे पास important topic है, rounding of data. You know, जब board में papers हमारे होते हैं, हमें mark sheet पे, जो हमें percentage मिल रही होती है, हम उनको round off कर नहीं पाते. हमें after decimal, वो points में कुछ marks दे देते हैं, percentage निकाल के देते हैं. तो हमारे जहन में ये बात होती है, कैसे हम round off करें, हमारी percentage क्या है, 9th में, हमारी percentage metric में क्या होगी, हमारी percentage first year में क्या है, कोई भी चीज़ आप round off कैसे करें, तो आईए देखते हैं, कैसे round off करनी हैं से चीज़ों को. So, हमारे पास topic rounding of data, rounding of data means के भई, to reduce the numbers to desired significant figures, हम numbers को reduce करें, after decimal, जो numbers होते हैं, जितनी हमारी ख्वाहिशात हो significant figures के लिए, significant figures को हमने deal किया था, जो के important numbers होते हैं, calculation में हमने significant figures कहते हैं, So, numbers को कैसे round off करते हैं, कैसे reduce करते हैं, there are three rules to round off the data, if last digit is greater than five, so we have to focus on the last digit, हम जिस नमबर को round off करने जा रहे हैं, उन last digit को देखेंगे के भई, वो five से greater है, five से less है, या खुद five है, उन तीनों rules को आज हम discuss कर रहे हैं, उसके बाद, मैं आप लोग को एक trick भी दूँगा, कि of data में आप answer निकाल के देंगे, इन्शालला, तो देखें भई, if last digit is greater than five, अगर last digit greater than five है, then add one to return number, and simply drop it, तो देखें, आप confused होगे, कि सर, यह क्या rule लिखा हुआ है, आपने, देखें, 7.468, अब आप लोग को कहा गया है, कि इस number को round off करें, three significant figures तक, three significant figures तक, यहाँ पर चार significant figures है, आप लोग को three significant figures में करना है, तो आप लोग confused हो जाएंगे, अब देखें, 7.468, यह number five से greater है, हम इसे drop करके, यहाँ पे एक add करेंगे, 7.57, इसके पाद, अगर मैं एक दूसरा example दूँ, first rule को लेके, मैं एक दूसरा example दे रहा हूँ आपको, भई, 9.6687, यहाँ पे हमा हुआ है कि इसे, तीन significant figures में convert करेंगे, कैसे convert होगा, भाई, simple है, देखें, 9.668, 75 से greater है, drop करके, यहाँ पे add करेंगे, यह automatically 9 हो जाएगी, अब 9 खुद, 5 से greater है, यहाँ पे, इसको drop करके, एक add करेंगे, 9.67 हमारे पास answer है, इसके बाद है, second number rule, if last digit is less than 5, simply drop it, for suppose, 7.4343, य less है, drop करेंगे, 7.434, 4 drop करेंगे, हमारे पास answer है, 7.43, यह हमारे पास 3 significant figures में answer बिलती है, अगर last digit खुद 5 है, तो हम क्या करेंगे, एक तो greater थी, हमने एक add करके return number में, इसको answer हमने ले ले लिया, इसके बाद एक तो less थी 5 के, हमने वहाँ पे simply drop करके answer ले लिया, अब 5 हमारे पास odd बचती है, या even बचती है, अगर हमारे पास return number odd है, तो हम क्या करेंगे, add 1 करेंगे, for suppose, 7.335, यहाँ पे देखे, 5 खुद है last digit, तो हम क्या करेंगे, इसको देखेंगे, यह odd है, इसको drop करके, एक add कर लेंगे, 7.34, 45 से down है, तो 7.3 हमारे पास answer है, उसके बाद ह even, for suppose, 7.445, यह वाला even है न, 5 को drop कर लेंगे, simply, यह फिर 5 से less है, तो 7.4 हमारे पास answer है, यह तो होगी, according to rules, अब rules के इलावा, हम अपनी tricks को देखें, क्योंकि PCP विजमी लेमत सिर्फ एंसलिफ बलीव करती है, तो tricks पे बलीव करती है, आपके पास number है, यहाँ पे देखें 7.78321XYZ000, तो आप लोगों को आगे वाले numbers को focus नहीं करने, आप क्या देखेंगे, point के side में, वो 5 से greater है, यह तो 5 से greater है न, यह 7 तो 5 से greater है, तो यह automatically आप answer लिख रहें न, 8.0, ठीक है बाई, यहाँ पे देखें न, 8.675, यह 5 से greater है, इन numbers को छोड़ दे, return numbers को छोड़ द 5 से greater है न, तो यहाँ पे simple यह कैड़ कर ले, यह हो जाएगी 9.0, और उसके बाद, second rule को देखें, for suppose, second rule के इसाब से हमरे trick क्या बंदी है, 8.336798, doesn't matter, हम इसको देखें, 5 से less है, तो answer हमरे पास 8.0 ही आती है, उसके बाद, अगर यहाँ पे देखें, 8.5, अभी देखें, य और यहाँ यहाँ पे तो खुछ 5 आगी, और यहाँ तो हम यहाँ पे वही answer हमारे पास 8.0 रहेगी, अगर यहाँ पे होता 7.5, तो यह odd है, 5 को drop करके, यहाँ पे 8.0 हमारे पास answer है, ज्यादा तरह मार्क शीट में, हमको यहाँ पे ऐसे मिला होता है, 7.06%, तो क्या करेंगे, किसको देखेंगे, 5 से, लेस है ना, तो यह हमारे पास cut हो जाएगी, 75% जाती है, ठीक है भाई, तब तक के लिए लाफिस, वीडियो को देखते रहे हैं, लास्ट वाले वीडियो देखें, आगे आप लोगो बहुत सी हैल्प मिलेगी, सब्स्क्राइब करें चैनल को, बेल यू ट्रिक और ट्रिप्स वाले जो भी वीडियो जो आप तक बाहत सानी पहुच सकें, तब तक के लिए लाफिस,